आप सभी को नमस्कार। देवभूमि उत्तराखंड के इस पर्वतीय अंचल से हम अपने इस ब्लॉग में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं और साथ ही ये आशा भी करते हैं कि आप अपने पारिवारिक सदस्यों के साथ जहां भी होंगे कुशलता के साथ होंगे और आपकी कुशलता की निरंतर कामना हम अपने ब्लॉग्स के माध्यम से करते रहते हैं। तो चलिए आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं और आज के ब्लॉग की शुरुआत हम इस तरह से कर रहे हैं कि हमारे घर के आसपास जितने भी पेड़ पौधे या जो भी छोटी मोटी फसलें बो रखी हैं उनके बारे में आपको आज इस ब्लॉग के माध्यम से हम जानकारी देने वाले हैं। तो ये ब्लॉग है बागवानी स्पेशल। तो चलिए ब्लॉग को शुरू करते हैं। घर के आसपास हमारे दो तीन खेत हैं और ये खेत भी अब धीरे धीरे बंजर हो रहे हैं। तो यहाँ पर तो पिताजी ने ये लगा रखा है तेज पत्ते का पौधा। पौधा क्या एक बड़ा वृक्ष बन चुका है, मैंने पहले भी दिखाया था आपको। और इस पे देखिए कितने सारे पत्ते आ रखे हैं, तो इनको सुखा करके मसालों के रूप में या औषधि के रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं। तो वंदना तोड़ रही है अभी तेज पत्ता और इनका यूज़ करेंगे हम मसालों की तरह। सब्जी में डालेंगे ना इसको?
हाँ, ये स्पेशली जैसे सूख गए ना हरे पत्ते, इनको मैं तोड़ रही हूँ।
हाँ ओके।
ये देखो, ये सूखे सूखे हैं ना।
यहाँ पर देखिए ये लगा रखा है एलोवेरा, और एलोवेरा तो इतना ज़बरदस्त हो रखा है ना यहाँ। तो यहाँ मैं जितनी भी चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ ये पूरी तरह से Organic है, यानी कि जैविक है। इनमें किसी भी प्रकार के रसायन का उपयोग नहीं किया गया है। तो इसलिए ये औषधियाँ या ये पेड़ पौधे हमारे लिए और भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं एलोवेरा, और इसके अंदर बहुत ज़्यादा गूदा है, इसके अंदर जो पल्प निकलता है वो बहुत अधिक मात्रा में है। इसके साथ ही यहाँ पर ये नारंगी का पेड़ लगा रखा है, उसके सामने अमरूद का पेड़ है और उधर आम के पेड़ भी हैं दो, लेकिन उन पे आम आते हैं नहीं। और ये जो हमारा पतला सा खेत है इसमें मैंने बो रखे थे गहत, लेकिन अभी वो उगे नहीं है, अंकुरण नहीं हुआ है उनमें। अब बारिश हो गई है तो अब अंकुरण उनमें भी हो जाएगा। इसके साथ ही ये देखिए ये मौसमी का पेड़ है, काफ़ी बड़ा हो चुका है। ये नए पेड़ हैं हमारे, और जो पुराने पेड़ हैं ये हैं वो पुराने पेड़ बड़े बड़े। ये तो उसका है चकोतरा का, इसके चकोतरे आपने देख रखे हैं, काफ़ी बड़े चकोतरे लगते हैं। उसके बाद ये देखिए ये सेब का है, ये भी नया पौधा लगा रखा है अभी। और ये नारंगी का है, नारंगी का। और ये है माल्टे का, ये तो काफ़ी बड़ा हो रहा है और कुछ मतलब इसी साल से इस पे आने लग जाएंगे। छोटे छोटे दाने तो आ रखे हैं, ये देखिए ये भी आ रखे हैं और ये भी आ रखे हैं। तो यही हमारी पूंजी है और पिताजी ने ये पौधे लगा रखे हैं यहाँ पे। और इस पौधे के पता नहीं पत्ते क्यों झड़ रहे हैं, ये बड़े नींबू हैं, जो पीले नींबू होते हैं ना बड़े बड़े। ये है केला, और माँ जी ने इस केले को सुरक्षित रखने के लिए देखो अपनी स्वेटर लगा रखी है इसके चारों ओर।
इस नीचे वाले खेत में भी बहुत सारे पौधे लगा रखे हैं। उधर मौसमी का है, फिर ये आड़ू का है, ये फिर नारंगी का है। और ये देखिए अनार तो मैंने आपको पहले भी दिखाए, बहुत सारे अनार आ रखे हैं, लेकिन ये हमारे हिस्से में नहीं आएंगे। लेकिन इस बात की प्रसन्नता रहती है कि चलो कोई पशु पक्षी तो इनको भी खा ही रहे हैं। और इस पे देखिए कितने सारे अनार आ रखे हैं। ये माल्टे का पेड़ है, ये देखिए माल्टे भी आ रखे हैं। ये छीमियाँ हैं, अब सर्दियों के मौसम में इन पे बहुत अच्छी छीमियाँ आएंगी। तो इन छीमियों की बनती है सब्जी। जब सर्दियों के मौसम में सब्जियों का अभाव हो जाता है ना इस पहाड़ी भाग में, तब इस पे बहुत सारी छीमियाँ आएंगी। और जब मैं सर्दियों में आऊँगा तो इसको आपको अवश्य दिखाऊंगा इस बेल को। तो ये बेल उस समय लकदक हो जाएगी। उसके बाद घर के पास देखिए ये क्यारी है, इसमें भी ये बेल जा रही है छीमियों की, ये भी बड़ी हो जाएगी सर्दियों तक। इसमें बो रखी है चौलाई और फ्रेंच बीन। तो इनकी आजकल ज़बरदस्त सब्जी बन रही है। जिस दिन से दीदी लोग आए हैं लगातार चौलाई की और टुकड़ों की और पापड़ की भुज्जी तो बनी रही है। और ये देखिए ये है अश्वगंधा। अश्वगंधा एक औषधीय पादप होता है, औषधीय पौधा होता है। तो इस पे इस तरह से बीज आएंगे, फिर इसके अंदर लाल रंग के छोटे-छोटे बीज आते हैं। लेकिन ये है कि इनको चिड़ियाँ चट कर जा रही हैं, चिड़िया खा दे रही हैं इनको। ये देखिए ये जो लाल रंग का है नी, तो ये है इसका बीज अश्वगंधा का। तो इस वाली क्यारी में अभी मूली बो रखी है, लंबी मूली, तो हो जाएंगी ये भी अब कुछ दिनों में, क्योंकि अच्छी नमी हो रखी है बारिश से। और इधर भी चीमी बो रखी है, इसमें चौलाई है, इसमें भी चौलाई काट दी है कल भुज्जी के लिए, अच्छी चौलाई हो रखी थी। और ये आम का पेड़ है एक बड़ा सा, इस पे भी आम नहीं आते, लेकिन इसकी छाया को अब की बार हमने पहचाना और उसके मूल्य को पहचाना। इतनी गर्मियों में हम इसी पेड़ के नीचे रहते थे। और यहाँ पे देखिए हल्दी, बढ़िया हल्दी हो रखी है। और ये देखिए फिर से हम इसी पेड़ में आ गए, बहुत सारे, बहुत सारे। और यहाँ पे लगा रखे हैं टमाटर की नई पौध, और इनमें तो टमाटर आने शुरू भी हो गए हैं। ये देखिए छोटे छोटे पौधे हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी के टमाटर हो जाएंगे। तो बरसात में इन पे ढेर सारे टमाटर आने वाले हैं। ये देखिए पुष्प भी आ गए इन पे, छोटे छोटे। तो हर जगह का यहाँ पे उपयोग किया गया है पिताजी के द्वारा। यहाँ पे कुछ फूल के पौधे भी लगे हैं। और इधर फिर से ये देखिए टमाटर।
आ कह जरा। आ। कना कना उठड़ा पहले बाबा। आ कह देर पकड़ देती रंदा लोगों तो।
मेरे पिताजी कभी भी जिस दिन विश्व पर्यावरण दिवस आता है, उन्होंने एक भी पौधा नहीं रोपा है और न ही उन्होंने कभी अपनी फ़ोटो खिंचवाई है। और मेरी भी ये मान्यता है कि विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन जितने भी पौधे रोपे जाते हैं, अगर उनमें से 25 प्रतिशत पौधों की भी रक्षा की जाए, उनको अच्छे ढंग से उनको सुरक्षा दी जाए और उनको पानी दिया जाए, खाद की व्यवस्था की जाए और उन्हें पाला पोसा जाए, तो इस धरती पे न जाने कितने वृक्ष हो जाएंगे। लेकिन उस दिन ऐसा होता है कि फ़ोटो खिंचवाई जाती है और उसके बाद उन पौधों से कोई मतलब नहीं रहता किसी का। बहुत कम लोग होंगे जो उनकी रक्षा करते होंगे, उनकी देखभाल करते होंगे, लेकिन अधिकांशतः ऐसा देखा गया है कि उन पौधों पर किसी का ध्यान नहीं रहता है और कुछ समय के बाद वो पौधे सूख जाते हैं। फिर अगले साल उसी स्थान पर एक फ़ोटो खिंचवाने के लिए कार्यक्रम आयोजित किया जाता है कि आज विश्व पर्यावरण दिवस है तो एक फ़ोटो खिंचवाई जाए और एक छोटा सा पौधा रोपा जाए। तो जब तक हम इस तरह से करते रहेंगे तो ये हमारे अपने साथ ही एक बहुत बड़ा छलावा है। तो इससे न ही हमारे पर्यावरण की सुरक्षा होगी और न ही हमारे व्यक्तिगत जीवन की सुरक्षा होगी। तो हमें इन सब चीज़ों पर भी ध्यान देना होगा। घर के आसपास लगातार लंगूर और बंदर आ रहे हैं और इस वजह से इन जो फलों के पेड़ पौधे हैं, इनकी वजह से जो यहाँ पर हमने ये बीन्स बो रखे हैं या राजमा बो रखे हैं, इनको भी वे नुकसान पहुंचाते हैं। तो आज दोपहर में हमने इन पेड़ों से जितने भी सेब बचे हुए थे, आधे तो वे खा चुके थे पहले ही, तो हमने आज दिन में उनको तोड़ दिया है। और आप देख सकते हैं वो रखे हुए हैं कुछ तीन चार सेब। तो माँ और पिताजी ने बोला कि हर पेड़ को खाली नहीं किया जाता है, तो इसलिए उन्होंने इन पर कुछ सेब अभी बचा करके रखे हुए हैं, तो वे पक्षियों या बंदरों के काम आ जाएंगे। राजमा बो रखी हैं, इनको तो अभी लगभग आठ से दस दिन हुए होंगे बोए हुए, तो अच्छा अंकुरण हो गया इनमें भी। और पहले इनमें हमने पानी डाला था, लेकिन जब से बारिश हुई तो तब से इनमें अच्छी हरियाली आ गई है। और स्ट्रॉबेरीज तो आपने देख ही रखे हैं हमारे घर के आसपास, इनमें रोज़ हम डुग्गू के लिए स्ट्रॉबेरीज निकाल ही लेते हैं कहीं ना कहीं से। और अभी देखिए कच्ची हो रही हैं ये, तो खट्टी भी होती हैं, मीठी भी होती हैं, मतलब एकदम मीठी भी नहीं होती हैं, जो पक जाएंगी अच्छी तरह से वही होंगी। कुछ पौधे लगाए थे, अब एक पूरी इतनी बड़ी क्यारी हो गई, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक। तो आप भी अपने घर में स्ट्रॉबेरीज लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये हैं अरबी के पत्ते, तो बहुत ही अच्छे हो रखे हैं अरबी के पत्ते, और आजकल हम रोज़ इनकी भुज्जी बना रहे हैं टुकड़ों के पत्तों के साथ।
क्योंकि यदि हम पर्यावरण के प्रति जागरूक रहेंगे तो हमारा जीवन सरलता और सहजता और सुगमता से निरंतर आगे बढ़ता रहेगा। तो ये जितने भी पेड़ पौधे आपने देखे, इनमें मेरे पिताजी और माँ जी का योगदान सबसे अधिक है और हम उनके सहायक के रूप में हमेशा उनके साथ काम करते हैं। तो अब इस ब्लॉग को हम करते हैं यहीं पर समाप्त और मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नए ब्लॉग के साथ। तो तब तक आप अपना और अपने पारिवारिक सदस्यों का ध्यान रखिएगा और देखते रहिएगा हमारे चैनल के वीडियोज़। तो मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय देवभूमि।